आज हम आपके साथ शेयर करेंगे ओल यानी suran ki sabji, जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है और इस तरह से बनाएंगे ना तो आपके गले में कभी खुजली नहीं होगा और इसका जो स्वाद भी है ना एकदम मटन की तरह आएगा। तो ये हमने हाफ के जी ओल ले लिया है। ओल में काफ़ी मिट्टी वगैरह लगा होता है क्योंकि ये ज़मीन के अंदर फलता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसे धो लेंगे, इसके ऊपर की मिट्टी को हटा लेंगे। अब इसे कट करने से पहले हाथों में सरसों का तेल लगा लेंगे। इसे जो है ना काटते समय हाथों में खुजली नहीं होगी। तो इस तरह से हमने इन्हें अपने मनपसंद के किसी भी शेप में कट कर लेना है। तो आप देख ही सकते हो कि हमने जो है ना इन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इस तरह से हमने सारे ओल को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और अब इसे हम धो लेंगे। आप चाहें तो ओल में पानी डाल दीजिए और उसमें हल्दी और नमक डाल दीजिए और रात भर के लिए इसे छोड़ दीजिए और सुबह बनाइए। पर इसमें काफ़ी समय लग जाता है, मैं उस तरह से नहीं बना रही हूँ, बिल्कुल ही अलग तरीके से बना रही हूँ। और इस तरह से आप बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो एक कढ़ाई में एक गिलास पानी डालेंगे, नमक डालेंगे आधा चम्मच, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर और आधा चम्मच डालेंगे आमचूर पाउडर। अगर आपके पास आमचूर नहीं है तो इसकी जगह पे आप इमली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन्हें पानी में डाल देंगे और पाँच से सात मिनट तक ढककर इन्हें उबाल लेंगे। इस तरह से अगर आप बनाएंगे ना olkisabji तो आपको बहुत पसंद आएगा और आप सारे तरीके भूल जाएंगे। तो ये हमने ओल को उबाल लिया है। अब कढ़ाई में सरसों का तेल डालेंगे। सरसों तेल में ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो यहाँ हमने एक आलू डाला है, तो एक आलू को ओल जैसा ही कट कर लिया है और आलू को भी फ्राई कर लेंगे। जैसे आलू गोल्डन कलर में फ्राई हो जाएगा इसे निकाल लेंगे। और जैसे हमने आलू को फ्राई किया था ओल को भी वैसे ही फ्राई कर लेंगे। और ओल जब ब्राउन कलर का हो जाएगा तो ओल को भी हम निकाल लेंगे। आलू डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है आलू तो आप आलू स्किप कर सकते हैं। और ये जो हमारा ओल है ना वो फ्राई हो गया है, तो इसे हम कढ़ाई से अब निकाल लेंगे। सेम कढ़ाई में ही हमें सब्ज़ी बनानी है, तो दोबारा से इसमें तेल डालेंगे, चुटकी भर जीरा और दो लाल मिर्च डालेंगे, अच्छे से भून लेंगे। और जैसे ये भून जाएगा इसमें प्याज डालेंगे। तो एक प्याज लिया हमने और प्याज को बारीक कट कर लेंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। और जैसे ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा इसमें एक टमाटर डालेंगे। तो बड़े साइज़ का टमाटर था इसलिए हमने एक ही डाला है। टमाटर को सॉफ्ट होने तक भून लेंगे।
और देख सकते हैं प्याज और टमाटर जो है ना दोनों सॉफ्ट हो गए हैं। तो इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। तो ये लहसुन और अदरक का पेस्ट है, ये एक चम्मच जीरा का पेस्ट है। जीरा पाउडर नहीं था मेरे पास, इसलिए हमने पेस्ट का इस्तेमाल किया है। और अब डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे धनिया का पाउडर, आधा चम्मच से कम डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। सब्जी में अच्छा सा कलर आने के लिए डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर। और अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा चिकन मसाला। मसालों को अच्छी तरह से चला लेंगे। तो आप देख सकते हैं मसाले जो है ना काफ़ी ड्राई ड्राई दिख रहे हैं। तो थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे ताकि जो मसाले हैं ना वो अच्छे से पक जाएंगे। और अब हमें मसालों को अच्छे से भून लेना है। तो ये आप देख सकते हैं जो मसाले हैं ना वो बहुत अच्छे से भून गए हैं, तेल भी सेपरेट हो गया है। तो अब इसमें फ्राई किया हुआ ओल और आलू दोनों ही डाल देंगे। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, जिस हिसाब से नमक खाते हैं। मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हमें दो से तीन मिनट तक मसालों के साथ ओल को ऐसे ही भूनना है, लेकिन बीच-बीच में हम इसे कवर कर देंगे और गैस का जो फ्लेम है ना उसे लो में रखेंगे। और अब आप देख सकते हैं दोनों ही बहुत अच्छे से भून गया है। तो इसमें पानी डाल देंगे, जिस हिसाब से हमें ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से हम पानी डाल देंगे। ढक करके तीन से चार मिनट तक और पकाएंगे ताकि जो ओल और आलू जो है ना अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और ये हमारी सब्जी बन करके तैयार है। Thank you.